नया साल शुरू हो चुका है। 2023 में कई बॉलीवुड सेलिब्रिटी शादी के बंधन में बंधे और 2024 की शुरुआत में आमिर खान की बेटी आयरा खान ने अपने बॉयफ्रेंड नूपुर शिखरे के साथ शादी करी है और नए साल का आगाज कर दिया है। इस साल भी कई फेमस कपल शादी के बंधन में बंधने जा रहे हैं। तो आइए जानते हैं उन सेलिब्रिटीज के बारे में। लिस्ट में नंबर एक पर है रकुल प्रीत सिंह और जेके भगनानी। रकुल और जेके भगनानी लंबे टाइम से एक दूसरे को डेट कर रहे हैं और सुनने में आया है कि 22 फरवरी को यह कपल सात फेरे लेने जा रहा है। दोनों की शादी डेस्टिनेशन वेडिंग होगी जो कि गोवा में होगी। जेके और रकुल ने अपनी वेडिंग की प्रिपरेशन भी शुरू कर दी है। लिस्ट में नंबर दो पर है दिव्या अग्रवाल और अपूर्व पडगांवकर का। दिव्या अग्रवाल ने अपूर्व के साथ 2023 में सगाई की थी और सुनने में आया है कि 2024 दोनों का वेडिंग ईयर हो सकता है। रिपोर्ट्स के माने तो दिव्या और अपूर्व की शादी की रस्में 18 से 20 फरवरी के बीच हो सकती है। लिस्ट में अगला नाम है तमन्ना भाटिया और विजय वर्मा का। वेब सीरीज लव स्टोरी 2 के सेट पर शुरू हुई तमन्ना और विजय की लव स्टोरी अब जल्द ही शादी के अंजाम तक पहुंचेगी। दोनों ने पहले तो अपना रिलेशनशिप छुपा कर रखा, लेकिन अब दोनों पब्लिकली साथ नजर आते हैं। सुनने में आया है कि 2024 में ये कपल शादी करके ऑफिशियली अपने रिश्ते पर मोहर लगा देंगी। इस लिस्ट में अगला नाम है सुरभि चांदना का। छोटे पर्दे की मशहूर एक्ट्रेस सुरभि चांदना भी जल्द अपने बॉयफ्रेंड के साथ शादी करने जा रही हैं। आपको बता दें, सुरभि पिछले तेरह सालों से बिजनेसमैन करण शर्मा के साथ रिलेशनशिप में है। हालांकि पिछले साल मार्च में ही दोनों ने अपने रिश्ते को ऑफिशियल किया था और अब 2024 में दोनों शादी करने वाले हैं। रिपोर्ट्स की माने तो यह कपल इसी साल मार्च के अंत में शादी करेंगी। लिस्ट में अगला नाम है सिद्धार्थ और अदिति राव हैदरी का। साउथ एक्टर सिद्धार्थ लंबे समय से अदिति राव हैदरी को डेट कर रहे हैं और न्यू ईयर पर दोनों ने अपने रिश्ते को ऑफिशियल भी कर दिया है। चर्चा है कि इस साल ये दोनों सात फेरे ले सकते हैं। आपको बता दें, अदिति राव हैदरी तलाकशुदा है और उनके पूर्व पति है सत्यदीप मिश्रा, जो अब मसाबा गुप्ता संग शादी रचा चुके हैं। लिस्ट में अगला नाम है प्राजक्ता कोहली और उनके बॉयफ्रेंड वृषांक का। पिछले साल मिसमैच्ड फेम एक्ट्रेस प्राजक्ता कोहली ने अपने बॉयफ्रेंड वृषांक खनाल के साथ सगाई की थी और संभावना है कि ये दोनों इस साल शादी कर लेंगे। लिस्ट में अगला नाम है रश्मिका मंदाना और विजय देवरकोंडा। रश्मिका और विजय एक दूसरे को गुपचुप तरीके से लंबे समय से डेट कर रहे हैं। हालांकि दोनों ने अभी तक अपने रिश्ते पर ऑफिशियल मुहर नहीं लगाई है, लेकिन सुनने में आया है कि इस साल ये कपल शादी करके लोगों को हैरान करने वाला है। लिस्ट में अगला नाम है सबा आजाद और ऋतिक रोशन का। सबा और ऋतिक के अफेयर की खबरें तो काफी टाइम से चल रही हैं। सबा और ऋतिक भी अपने परिवार के साथ तस्वीरें शेयर करते रहते हैं। बताया जा रहा है कि इस साल ये कपल शादी के बंधन में बन सकता है। लिस्ट में एक और नाम जुड़ गया है सुरभि ज्योति का।
टेलीविज़न की एक और मशहूर एक्ट्रेस सुरभि ज्योति भी इस साल दुल्हनिया बनने जा रही है। वो अपने long time partner Sumit Suri के साथ शादी करेगी। रिपोर्ट्स की माने तो 6 और 7 मार्च को सुरभि शादी करेगी। हालाँकि अभी तक वेडिंग वेन्यू का खुलासा नहीं हो पाया है, लेकिन शायद ये डेस्टिनेशन वेडिंग होगी और गोवा में हो सकती है।
लिस्ट में अगला नाम है अरमान मलिक और आशना श्रॉफ का। मशहूर सिंगर अरमान मलिक भी अपने long time girlfriend Aashna Shroff के साथ इस साल शादी कर सकते हैं। बीते साल अरमान ने आशना को सरप्राइज़ प्रपोजल दिया था और दोनों ने सगाई भी कर ली थी और अब 2024 दोनों का वेडिंग ईयर होगा। इसमें अगला नाम है झील मेहता का। सीरियल तारक मेहता का उल्टा चश्मा में सोनू का किरदार निभा चुकी एक्ट्रेस झील मेहता ने भी अपने बॉयफ्रेंड के साथ सगाई कर ली है। न्यू ईयर के मौके पर झील के बॉयफ्रेंड ने उन्हें सरप्राइज़ प्रपोजल दिया और उन्होंने हाँ कह दी और अब 2024 में झील शादी कर रही है। लिस्ट में अगला नाम है मलाइका अरोरा और अर्जुन कपूर का। हाल ही में मलाइका का एक वीडियो सामने आया था जिसमें उनसे पूछा गया था कि क्या वो 2024 में शादी करने वाली है। इस पर मलाइका ने कहा था, कोई पूछेगा तो ज़रूर करूँगी। आपको बता दें, मलाइका इन दिनों अर्जुन कपूर को डेट कर रही है और लंबे समय से दोनों की शादी की चर्चाएँ हो रही है।
तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में बस इतना ही। आपको हमारा आज का वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ और आपको कौन से सेलिब्रिटी की शादी की तस्वीरों का इंतज़ार रहेगा ये भी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ। और भी लेटेस्ट अपडेट्स के लिए सब्सक्राइब करें gajab khabre.